कि नमस्कार दोस्तों रोजब टीवी के मैथमेजिक सीरीज के दसमें एपिसोड में आपको सौधत है इस एपिसोड में मैं आपको बताऊंगा आप कैसे तेजी से बैदेग मैथ कॉप्यों करके नम्मर्स बिट्वीन इसके लिए हम लोग 50 को बेस ले लेते हैं तो 50 हम लोग बेस ले लेते हैं तो जैसे माली जी किसी ने स्कॉयर बोला हमें 49 के स्कॉयर करने के लिए तो हम लोग क्या करेंगे जस 49 स्कॉयर तो 49 50 से एक कम है तो हम लोग माइनस कर लेंगे एक और इस वन को हमें 25 से माइनस करना है तो 25 माइनस 1 या 24 होता है हो गया और एक का स्कॉयर निकाल लेंगे तो एक के स्कॉयर जीरो वन ही होगा माइनस 1 का स्कॉयर जीरो वन ही होगा माली जी इसी प्रकार हमें 53 के स्कॉयर जो तो मोर देन है तो यह 3 ज्यादा है मोर है तो हम लोग 25 में 3 एड करेंगे तो 28 हो जाएगा और 3 के स्कॉयर जीरो नाइव सेम तिंग एक 44 के स्कॉयर माली जे निकालना हुआ तो कदर बदल लेता हूं है 44 स्कॉयर जीरो 6 लेस है तो 25 में 06 लेस करेंगे तो आप 19 मलेगा और 06 के स्कॉयर 36 तो आपके लास टूरिट भी आ जाएगे और इसके बाद माली जे एक और एक और एक्जामपल लेते हैं 56 तो 56 को आप ऐसे देखे 56 स्कॉयर हम लोग नों किया तो यह प्लस 06 ज्यादा है तो हम लोग 25 में 6 चोड़ेंगे तो यह हो जाएगा 31 और 6 स्कॉयर is 36 सेम तिंग 59 ले लिया तो 59 जीरो 9 प्लस है तो इसी फॉर्मिल का यूज करके आप किसी भी और चलो इसी फॉर्मिल का यूज करके आप नमर्स बिट्विन 40 तु 60 के स्कॉयर फाइंड कर सकते हैं बहुत है एपिसोड में आपको पताऊंगा और हैंड का यूज करके आप कैसे तेजी से मल्टिपल के संटेवल कर सकते हैं और आपका अगर कोई कुश्चन्स हैं तो आप मुझे फेस्बुक पर या कमेट के दरा पूश सकते हैं रेगुलर अपडेट्स के लिए आप इस चैनल सब परनाना पूने थैंक यू सो मुझे तो